Hi everyone, my name is Seema और स्वागत है आप सभी का Chemistry Kaksha में। सो, इससे पहले वाली वीडियो में हम फिज़िकल केमिस्ट्री के क्वेश्चंस देख चुके हैं जिसमें 55 क्वेश्चंस किए थे और 25 जो क्वेश्चंस थे वो क्वेश्चंस शॉर्ट नोट्स टाइप में देखे हुए थे। तो इस क्वेश्चन में, इस वीडियो में हम बात करेंगे inorganic chemistry के। तो U P P C S, U P P S C, U P P C S mains के जो क्वेश्चंस थे वो देख लिए हैं, बट इस क्वेश्चन से एक बेसिक आइडिया आपको मिल गया होगा किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। बट मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि N C E R T के जो क्वेश्चंस हैं वो एक बार आप देख लीजिएगा, और जो सिलेबस है जी आई सी का, सिलेबस के अकॉर्डिंग अगर आप क्वेश्चंस एक बार देख लोगे तो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। ओके, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। Write down electronic configuration of the following atom and ions. तो जो एफ ब्लॉक एलिमेंट्स है, तो आपने देखा होगा कि उनका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है उसमें एक्सेप्शन आपको बहुत मिल जाएँगे। तो एक्सेप्शन की वजह से ये जो क्वेश्चन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है जिन भी मॉलिक्यूल का, अगर हम ट्रांजिशन स्टेट की बात करें, ट्रांजिशन एलिमेंट की बात करें, तो उनमें भी कुछ एलिमेंट्स ऐसे होते हैं जिनका इलेक्ट्रॉनिक जो कॉन्फ़िगरेशन होता है उनमें एक्सेप्शन होता है। तो एक्सेप्शन वाले केस आप एक बार देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, उस तरह से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है निकालने के लिए आ सकता है। एफ ब्लॉक एलिमेंट जो है जी आई सी के सिलेबस में दिया हुआ है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो आप ज़रूर याद कर लीजिएगा या एक बार देख लीजिएगा कि किस तरह से होता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करें, on the basis of M O D, तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे एक question hundred and hundred percent तो नहीं, लेकिन नाइन्टी नाइन परसेंट पॉसिबिलिटी है कि ये पूछा जाए, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। UPPSC या यूपीएससी में भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है और अभी हाल ही में जो एग्ज़ाम हुआ था यूपीएचईएससी, उसमें भी इससे क्वेश्चंस पूछा गया है और नेट और गेट में भी इससे क्वेश्चंस आते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चंस आपको ज़रूर मिलेगा। ठीक है, bond order is the following molecule क्या है, B two C two N O और सी ओ का पूछा है। इसके साथ ही कुछ शॉर्ट नोट्स टाइप के क्वेश्चंस लिख लिए हैं यहाँ पर। तो देखिए शॉर्ट नोट्स में क्या है, Aufbau principle, Pauli exclusion principle, Heisenberg uncertainty principle, crystal field stabilization energy, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये सब। और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, तो ये तो इम्पोर्टेंट है ही। और hydration energy, lanthanide contraction, borazine, ये क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रहा था तो इसलिए मैंने ये इंक्लूड कर लिया। इसी के साथ ही क्या था, सिलिकॉन्स था, तो सिलिकॉन एक बार देख लीजिएगा, आपका शायद सिलेबस में नहीं है लेकिन बार बार आ रहा था तो इसलिए इसको ऐड कर लिया था। Linear combination of atomic orbital L C A O in M O D, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कई बार। तो हाइड्रोजन बॉन्ड इंपॉर्टेंट है, effective atomic number E A N important है और इससे तो क्वेश्चंस मिल जाता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ड्राइव श्रोडिंजर वेव इक्वेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Hund's rule, spectrochemical series and its utility, de Broglie equation, उसके साथ ही valence bond theory, V B T, hybridization in octahedral complex. ये सेवनटीन कुछ शॉर्ट नोट्स थे। उसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट की, तो एटीन क्या है, biological role of alkali metal. अच्छा, एक चीज़ देखी गई थी जो एस और पी ब्लॉक है, इनसे जो क्वेश्चन है काफ़ी कम पूछे गए हैं UPPSC gic में, तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि शायद कम पूछा जाए, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री से सबसे ज़्यादा पूछे गए हैं। और अगर बात करें एस और पी ब्लॉक की तो वहाँ से क्वेश्चंस कम पूछे गए हैं, तो उसमें से कुछ सिलेबस के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। तो इससे जो देखा गया था एस ब्लॉक से, वो था biological role of alkali metal. तो इसके कुछ हैलाइड और सल्फेट का जो ऑर्डर है वो चीज़ें शायद पूछी जा सकती हैं, इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें और तो नहीं था, या डायगोनल डायगोनल रिलेशनशिप पूछा जा सकता है। और एस ब्लॉक को अगर आप देखोगे तो उसमें शायद लिथियम और जो सोडियम है उसकी केमिस्ट्री पूछी हुई है, उसके अलावा नहीं पूछा हुआ है, और डायगोनल रिलेशन है वो पूछा हुआ है। तो एक बार सिलेबस के अकॉर्डिंग आप ये देख लीजिएगा। साथ ही अगर हम बात करें पी ब्लॉक की, तो पी ब्लॉक में इंटर हेलोजेंस जो हो गए हैं और मेटल नॉन मेटल्स जो हैं उनकी जो केमिस्ट्री है वो पूछी हुई है। हैलाइड और उनके क्या कहते हैं हेलोजेंस जो हैं वो पूछे हुए थे, हाइड्राइड और हेलोजेंस जो है वो पूछे हुए थे। एक बार आप सिलेबस में देख लीजिएगा क्या क्या पूछा हुआ है, उसी के अकॉर्डिंग आप मेन ग्रुप और जो एस और पी ब्लॉक है एल्कली मेटल और एल्कलाइन अर्थ मेटल को तैयार कर लीजिएगा। अगर हम बात करें नाइनटीन की, तो selection rule for electronic transition, तो सिलेक्शन रूल जो है ये जो है जीआईसी के सिलेबस के अकॉर्डिंग तो नहीं है, बट ये क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रहा था तो इसलिए ले लिया है कि हो सकता है कि इससे क्वेश्चंस पूछा जा सके। तो जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी आप ऐड ऑन कर लीजिए, मे भी पूछा जा सके। क्वेश्चन नंबर फोर की अगर हम बात करें, क्वेश्चन नंबर फोर की अगर हम बात करें, on the basis of V S E P R theory determine the structure of, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जिस तरह से एम ओ टी और V S E P R, V P T, ये जो थ्योरीज हैं इंपॉर्टेंट है, इनसे क्वेश्चन आने के चांसेस जो हैं वो काफ़ी हाई हैं। तो आपको स्टेट डिटरमाइन करना है बी एफ थ्री का, एक्स जी एफ फोर का, पी एफ थ्री का, एस एफ सिक्स का। उसके साथ क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, राइट इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर, ठीक है, electron dot structure for the ions C O three two negative, N O two negative, discuss the bonding in their resonance form, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगर सिक्स की बात करें, discuss briefly the magnetic property of transition metal complex ion on the basis of crystal field theory. Question number seventeen की बात, सेवन की बात करें, in general a dipole moment is expected to be associated with covalent bond in molecule formed between two different atom, but C O and F three have no dipole moment and P F three show dipole moment. Explain करना है आपको, ठीक है। Question number eight, explain the following statement with appropriate reason. N I C O four has a tetrahedral structure. तो इस टाइप के जो क्वेश्चन है इनका जो सॉल्यूशन है इनऑर्गेनिक के, वो मैंने आ, उसकी सात वीडियोस हैं जो आ, बनाई हैं, तो उसमें आप देख सकते हैं कि इसके क्वेश्चंस के आंसर को आपको कैसे लिखना है। तो इनका जो आंसर है वो भी आपको मिल जाएगा। तो the magnetic and spectral property of lanthanide differ from those of three D and four D block element. तो फोर डी ना पूछिए, थ्री डी से ही कंपेयर कराया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, F E C N six four negative is a low spin complex while while F E H two O six three positive is a high spin complex. तो आपको एक्सप्लेन करना है ये। इस टाइप के क्वेश्चन जो है सॉल्व कराए हुए हैं मैंने, आपको प्लेलिस्ट में वीडियो मिल जाएगी। क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करें, when a excess of H C L is added to a light pink colour cobalt chloride solution it's become deep blue. तो ये ग्यारह क्वेश्चन हो गए हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की, what is mean by hybrid orbital C H four N H three H two O, all the three molecule are S P three hybridize but there is difference in their bond angle. Explain करना है। इस टाइप के क्वेश्चंस काफ़ी पूछे जाते हैं, ठीक है, रिपीट भी होते हैं। आयुपैक नेम्स, तो इसकी कुछ कंपाउंड्स हैं, इनके आयुपैक नेम पूछे गए हैं। Question number fourteen, what is crystal field stabilization energy, how will you calculate the same for, यानी कि इस crystal field stabilization energy C F S C आपको कैलकुलेट करनी है डी सेवन ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स के लिए। ओके, तो देखिए यहाँ पर लो स्पिन और हाई स्पिन दोनों के आपको कैलकुलेट कर लेना होगा, ठीक है। Write the possible shape of molecule having the formula form A B two to A B six. तो आपको सभी पॉसिबिलिटी जो है फॉर्मूलेज बताने हैं। आपको क्या करना है, limit yourself to molecule by S and P orbital. तो एस और पी ऑर्बिटल, डी ऑर्बिटल का यूज़ नहीं करना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, एक्सप्लेन कीजिए O two molecule is paramagnetic on the basis of M O T. तो borazine and benzene are similar in many properties but no of their properties differ, number of their properties differ. तो इनकी कुछ प्रॉपर्टीज़ जो होती हैं सेम होती हैं, पर इनकी कुछ प्रॉपर्टीज़ जो होती हैं डिफरेंट भी होती है, तो आपको इन्हें एक्सप्लेन करना है। Question number three, the periodic table element just before and just after the inert gas element are chemically very reactive. इस टाइप के क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, method of preparation B two S six potassium dichromate और के एम एन ओ फोर, तो ये इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर एटीन की अगर हम बात करें, question number eighteen, explain why all the lanthanide elements have similar properties.
Question number 19, write down the electronic configuration of element number 112, where will you place it on the periodic table of the element? Question number 20, on the basis of VSEPR theory predict the shape of the following. देखिए फिर से क्वेश्चन आ गया है। इन जो मॉलिक्यूल्स हैं जो भी दिए हुए हैं इनकी VSEPR theory के अकॉर्डिंग शेप आपको क्या करनी है, प्रेडिक्ट करनी है। Question number 22, write down molecular orbital theory, write down molecular orbital energy level diagram of NO और N2 and calculate the bond order in them. आपको MO energy level diagrams बनाने हैं और बॉन्ड ऑर्डर कैलकुलेट करना है। Question number 22, in all the three molecule CH4, NH3, H2O orbital hybridization is sp3, still their bond angle differ, explain the differences. आपको डिफरेंसेस जो है वो एक्सप्लेन करना है, क्यों है। Question number 23, how does the d orbital energy level split when a transition metal ion is placed in a octahedral field? Question number 22, 24, why do low spin complex of D8 system exist mostly in a square planar geometry? Explain कीजिए। Question number 25, boiling point of H2 is greater than H2S, explain. Question number 26, explain the structure of diborane. Diborane काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछा हुआ था डाइबोरेन से। Question number 27, explain the magnetic property of NiCl4 2 negative and NiCN4, discuss the their geometry too. ये वाला क्वेश्चन जो है एक्सप्लेन किया हुआ है विद आंसर प्रीवियस वीडियो में आपको मिल जाएगा। 28, what do you understand by the periodic paper, periodic properties of element, explain any one of the property in detail. ठीक है, तो ये आपको पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़ बतानी है और उसमें से एक्सप्लेन करनी है एक डिटेल में। ये क्वेश्चन 28 क्वेश्चन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, question number 29, why the isoelectronic Na Mg2 positive Al3 positive cation have different ionic radii. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 30 की बात करें, write all the 4 quantum number of fourth electron of the boron atom. Okay, question number 31, calculate effective atomic number of the central metal atom in the following complex. तो इन कॉम्प्लेक्स का आपका इफेक्टिव एटॉमिक नंबर बताना है। क्वेश्चन नंबर 32 की बात करें, write a note on the role of S block element in biosystem. देखिए एस ब्लॉक से बायोसिस्टम में रोल ही पूछा हुआ है। Compare the property of lanthanide actinide.
Compare V P T M O T for covalent bond. 35 bond angle of the O F two molecule is 103 degree while it is 111 in C L two O molecule Y. तो ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। क्वेश्चन नंबर अगर 36 की बात करें, describe the method for the separation of lanthanoid. Lanthanoid separation काफ़ी इंपॉर्टेंट है। How do intermolecular and intramolecular hydrogen bonding influence the physical property of compound. Question number 38 की बात करें, draw the molecular orbital energy level diagram of O two, O two negative and C O and calculate the bond order in each case. उसके बाद अगर हम बात करें 39 की, explain why the transition element of four D and five D series resemble much more closely than their three D analogues. तो ये 39 कुछ क्वेश्चंस थे जो inorganic chemistry के हैं, ये इसमें बता दिए हैं। इससे आपको एक बेसिक आइडिया मिल जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चन इनऑर्गेनिक में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, इनऑर्गेनिक के जो क्वेश्चंस हैं UPPSC mains के काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं और सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं अब तक के एनालिसिस में इतना ही है कि कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो आप कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए क्योंकि कोऑर्डिनेशन जो केमिस्ट्री है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अ, mains exam point of view से। ठीक है, अगर आप देखो कि UPPSC में भी काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, यूपी, अ, पीसीएस में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो एक्सपेक्ट किया जा सकता है gic में भी कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री से अच्छे खासे क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री और एफ ब्लॉक, इनसे काफ़ी क्वेश्चंस पूछे गए हैं। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। Thank you.